आखिरकार किसका होगा बिग बॉस के घर से सबसे बड़ा एलिमिनेशन? जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि CLOSING VOTING TREND की लिस्ट पूरी तरह से सामने आ चुकी है। उस Contestant का नाम भी सामने आ चुका है जो कि पहले नंबर पर है वोटिंग में, और उस Contestant का नाम भी आ चुका है जो कि वोटिंग के मामले में आखिरी नंबर पर रहा है। यानी आपको बता दें कि CLOSING VOTING TREND की लिस्ट के हिसाब से किसका एलिमिनेशन होगा ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटी के निशान को जरूर दबा दें। सात Contestant जो हैं वो घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट हुए थे। तजिंदर पाल बग्गा, कशिश कपूर भी नॉमिनेट थी, Chum Darang भी नॉमिनेट थी, श्रुतिका का नाम भी नॉमिनेशन में था इस बार, दिग्विजय राठी भी नॉमिनेशन में थे, Rajat Dalal भी नॉमिनेशन में थे और यहाँ पर Karanveer Mehra जो है वो आखिरी नाम है जो कि नॉमिनेशन में था। ये सात Contestant नॉमिनेट थे जिनको जनता जबरदस्त वोट कर रही थी। ऐसे में CLOSING VOTING TREND के हिसाब से आपको रैंकिंग बता देता हूं जिससे पूरा क्लियर हो जाएगा किसको जनता ज्यादा प्यार कर रही है और किसको जनता जो है वो बिग बॉस के घर से बाहर करना चाहती है। तो सबसे पहला नाम यहां पर नंबर वन पर है Karanveer Mehra. कोई शक नहीं है, हर कोई कह रहा है Rajat Dalal नंबर वन पर है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Rajat Dalal पहले नंबर पर नहीं है। CLOSING VOTING TREND के हिसाब से Karanveer Mehra जो हैं वो पहले नंबर पर रहे हैं। बात करते हैं दूसरे नाम की, दूसरे नंबर पर रहे हैं Rajat Dalal. जी हाँ, रजत और करणवीर के वोट में ज़्यादा फर्क देखने को नहीं मिला है, लेकिन Rajat Dalal वोटिंग में करणवीर से पछाड़ चुके हैं, पीछे हो चुके हैं। तीसरे नंबर पर हैं दिग्विजय राठी। दिग्विजय राठी इतनी जल्दी बिग बॉस के घर के अंदर वोटिंग में आगे बढ़ रहे हैं, काफ़ी हैरान कर देने वाली बात है, लेकिन भाई तगड़ी फैन फॉलोइंग है। इससे पहले दो शो कर चुके हैं और दोनों रियलिटी शोज हैं, तो फैंडम काफ़ी तगड़ा बना हुआ है। बात करते हैं चौथे नाम की, श्रुतिका चौथे नंबर पर हैं अपने स्ट्रॉन्ग पॉइंट ऑफ व्यू के साथ। हमेशा श्रुतिका जो अपना पॉइंट ऑफ व्यू क्लियरली रखती नजर आ रही है और तगड़ी गेम है श्रुतिका की। तो अगर श्रुतिका यहां पर वोटिंग के मामले में चौथे नंबर पर है तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, श्रुतिका इससे भी आगे जा सकती है। पांचवें नंबर पर है Chum Darang. चुम जो है वो भी श्रुतिका की तरह ही अपने पॉइंट ऑफ व्यू तगड़े रखती नजर आ रही है। बड़ी वजह है कि Chum Darang को भी श्रुतिका की तरह वोट मिलते नजर आ रहे हैं। बात करते हैं अब छठे नंबर की। छठे नंबर पर हैं कशिश कपूर। जी हाँ, कशिश कपूर कुछ खास घर के अंदर करती नजर नहीं आ रही है, तो जनता ने भी पूरी तरह से नकार दिया और बॉटम टू में कशिश कपूर को रख दिया है। आखिरी नंबर पर हैं तजिंदर बग्गा, जिन्हें सबसे कम वोट मिल रहे हैं। तो यहाँ पर आपको बता दूं मैं कि तजिंदर बग्गा जो हैं वो वोटिंग के हिसाब से क्लियरली बाहर होते नजर आ रहे हैं। तो देखना ये होगा कि क्या तजिंदर को, बग्गा साहब को बाहर किया जाता है या नहीं किया जाता है। वैसे आपका क्या मानना है कमेंट करें और बिग बॉस से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।